नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इन्फिनिटी नॉलेज में। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि एक देश दुनिया में ऐसा भी है जो केवल अपने ही बारे में सोचता है। देखा जाए तो वो अपने दोस्तों का भी सगा नहीं है और इस देश का नाम आप लोग अच्छे से जानते होंगे, वो देश है चाइना। देखा जाए तो आज के टाइम में रशिया और चाइना की दोस्ती नेक्स्ट लेवल पर है, लेकिन चाइना ने रशिया को लात मारते हुए कुछ ऐसा किया है जिसकी वजह से पूरे रशिया में शोर मच जाएगा। तो दोस्तों, हुआ कुछ ऐसा है, अब से करीब कुछ दिन पहले रशिया की सबसे बड़ी submarine design company Rubin design bureau में एक अटैक किया गया था और ये अटैक एक मालवेयर से किया गया था और इस मालवेयर का नाम था पोर्ट डोर। और देखा जाए तो चाइना वहां से निकलने में आराम से सफल हो गया था, लेकिन इस पोर्ट डोर की वजह से चाइना फंस गया और इस पोर्ट डोर ने चाइना को एक तरीके से पकड़वा दिया है। लेकिन देखा जाए तो रशिया को एक तरीके से चाइना ने एक करारा तमाचा दिया है। और इसमें सबसे ज़्यादा सोचने वाली बात यह है कि जब चाइना और रशिया की दोस्ती नेक्स्ट लेवल पे है तो चाइना ऐसा कर क्यों रहा है? तो दोस्तों, चाइना ऐसा इसलिए कर रहा है क्योंकि चाइना किसी भी टेक्नोलॉजी को बनाने की कोशिश करता है तो लगभग लगभग 80 या 90 परसेंट चाइना उस टेक्नोलॉजी को बनाने में असफल ही होता है। और देखा जाए तो रशिया की बात करें तो रशिया जिस भी टेक्नोलॉजी को बनाता है वो टेक्नोलॉजी एकदम बेहतरीन क्वालिटी की होती है। और जहां पर ये अटैक किया गया है, चाइना वहां से टेक्नोलॉजी के बारे में ही चोरी करने आया था, जिस वजह से चाइना अपने हथियारों को आगे लेकर जा सकता था। लेकिन देखा जाए तो पोर्ट डोर की वजह से चाइना पकड़ा गया है। लेकिन इसमें सोचने वाली बात यह भी है कि रशिया की साइड से कोई जवाबी कार्रवाई क्यों नहीं की गई है। तो दोस्तों, ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि रशिया नहीं चाहता कि चाइना और रशिया की दोस्ती पर किसी भी तरीके की कोई दिक्कत आए और रशिया अगर चाइना पर कोई भी जवाबी कार्रवाई करने की कोशिश करता है तो सभी को पता चल जाएगा कि चाइना ने रूबिन डिजाइन ब्यूरो पर अटैक किया है। लेकिन रशिया ऐसा नहीं चाहता है कि ये बात पूरी वर्ल्ड मीडिया को पता चले। लेकिन पहले रशिया को ऐसा भी लग रहा था कि ये हमला अमेरिका की साइड से किया गया है, लेकिन देखा जाए तो इस टाइप के अटैक चाइना कराता है और ये अटैक चाइना के गवर्नमेंट के हैकर की साइड से किए जाते हैं। इस बार चाइना पकड़ा गया है। अब देखना यह अहम होगा कि रशिया का इस बात को लेकर आगे क्या रिएक्शन होगा। Thanks for watching this video. Have a good day.